Hello friends, welcome to my channel दोस्तों अगर आप Flipkart Taxis Bank Credit Card apply करना चाहते हैं तो यह golden opportunity है अगर आपके Flipkart के एक में Flipkart Taxis Bank Credit Card को apply करने को option नहीं आ रहा है और काफी दिनों से आप wait कर रहे हो तो आपको बता दूँ आपको यह option अब आएगा भी नहीं लेकिन अगर आप Flipkart Taxis Bank Credit Card apply करना चाहते हैं तो वीडियो की description में मैंने link दिये हैं आप उस link से apply करेंगे तो आप बड़े आराम से Flipkart Taxis Bank Credit Card apply भी कर पाएंगे और इसे के साथ आपको एक हजार रुपे का एक्स्ट्रा cashback भी मिलेगा जी हाँ अगर आप direct Flipkart app से इस card को apply करते हैं तो उस case में आपको यह 1000 रुपे का cashback नहीं मिलता या फिर अगर आप direct Axis Bank की website से भी इस card को apply करते हैं तब भी आपको किसे दरा का कोई extra cashback नहीं मिलता लेकिन मैंने description में जो link दिये हैं उस link से अगर आप apply करेंगे तो चलिए आपको बताते हैं Flipkart Axis Bank credit card में आपको और क्या-क्या benefits मिलने वाले हैं क्योंकि Flipkart Axis Bank credit card के benefits में कुछ changes हुए है जिनने आपको जानना भूच जरूरी है तो वीडियो शुरू करने से पहले request करूँगा चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कर दीजे बेल नोटिफिकेशन आइकन दबा लिजे ताकि इस तरगी काम की वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके और अप्ता कार्ब ने मेरे टेलिग्राम चैनल को जॉइन नहीं किया फ्लिपकर्ट पे कभी भी शॉपिंग करते हैं तो आपको फ्लेट 5% का कैश्बेक मिल जाता है और इस पर किसी तरगी कोई कैपिंग नहीं है यह unlimited 5% का कैश्बेक आप जब भी फ्लिपकर्ट पे शॉपिंग करेंगे तो आपको मिलेगा ही मिलेगा इसके लावा अगर आप इस कार्ड को मिंत्रा पे भी यूज करते हैं तो वहाँ पे भी unlimited आपको 5% का कैश्बेक मिलता है वही दोस्तों अगर आप फ्लिपकर्ट पे क्रेड़ करेंगे तो वहाँ पे आपको 4% का कैश्बेक मिलेगा उबर, टाटा प्ले, क्लियर ट्रिप, पीवियर और कल्फिट इन सभी पार्टनर स्वर्स पे आप कुछ भी शॉपिंग करेंगे तो वहाँ पे भी आपको फ्लेट 5% का कैश्बेक मिलेगा फ्लेट 1.5% का कैश्बेक आपको सारे ओनलाइन और ओफलाइन ट्रंजेक्शन पे मिलता है लेकिन यहाँ पे कुछ ट्रंजेक्शन की कैटेगरीज है जिन पे आपको ये 1.5% का कैश्बेक नहीं मिलेगा जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा अभी आप Flipkart एक्सबेक Credit Card अपलाइ करते हैं तो आपको इस काड़ पे 1100 रुपए के Welcome Benefit मिलेंगे और 1000 रुपए तक का Flipkart का Voucher मिलेगा ये जो 1000 का Flipkart Voucher है ये तो आपको Flipkart की तरफ से मिलेगा ही लेकिन मेरी लिंक से आप अप्लाई करेंगे तो आपको 1000 रुपय का एक्स्टा cashback मिलेगा दोस्तों इस कार्ड की जॉइनिक फील्स है 500 प्लस जेस्टी यानि 590 रुपय और अन्वल फील्स भी है 590 रुपय लेकिन आप कार्ड मिलने के 30 डेस के भीतर में किसी भी मर्चेंट पे कोई भी ट्रंजेक्शन कर लेते हैं तो आपको 500 रुपय का फ्लिपकार्ट का gift voucher मिल जाता है तो आपको केवल 90 रुपय की JST fee payment करनी पड़ रही है यानि कि जॉइनिक फीज जो 500 रुपय है वो तो आपकी वेवफ हो जाती है फर्स टाइम मिंट्रा पे शॉपिंग करते हैं तो आपको फ्लैट वहाँ पे 15% का cashback मिल जाता है और अगर आप पहली बार स्विगी पे नए अकाउंट बना कि इस कार्ड को यूज करेंगे तो इस केस में आपको 50% का discount मिल जाएगा अप टू 100 रुपीज इसके लिए आपको code यूज करना होगा Axis FKnew दोस्तो इस कार्ड में आपको 1% का fuel surcharge waiver तो मिलता ही है साथ ही आपको 4 complimentary domestic airport lounge access में मिलता है यानि कि per quarter आपको 1 domestic airport lounge access फिल्कुल free में मिलेगा अब दोस्तो 1.5% का unlimited cashback अधर किसी भी category में spend करने पे मिलता है लेकिन यहाँ पे कुछ categories है जिन पे आपको ये 1.5% का cashback नहीं मिलेगा जैसे कि fuel spends, purchase of gift cards on flip cards, mintra platforms EMI में अगर आप किसी transaction को convert करवा लेते हैं तो आपको ये 1.5% का cashback नहीं मिलेगा wallet loading transaction पे आपको ये 1.5% का cashback नहीं मिलने वाला card से अगर आप ATM से cash video करते है तब भी आपको ये cashback नहीं मिलेगा अपने outstanding का balance का payment करते है तब भी आपको किसी तरह कोई cashback नहीं मिलेगा तो ये सारी list of transaction नहीं जिन पे आपको 1.5% का cashback नहीं मिलने वाला ये बहुत ही अच्छा offer है आपको मेरे link पे click करना है आप जैसे link पे click करेंगे आप bankरों की website पर पूछ जाएंगे यहाँ पर अगर आपका account नहीं है तो आपको mobile number या email ID देके account बनाने को का जाएगा उसके बाद आपके समने एक form आजाएगा जिसे आपको fill करना है जहाँ पर आपको अपनी personal details देनी है pen card number वगर देनी है आपकी employment details देनी है जो भी information आपसे मांगी जा रही है वो आपको यहाँ पर देनी है अगर आप एक salary person है तो आपकी minimum salary 15,000 रुपीज होनी चाहिए और अगर आप एक self-employed है तो आपकी monthly income 30,000 रुपीज होनी चाहिए या फिर सालाना साड़े 30,000 रुपए होनी चाहिए तो आपको यह card बढ़ी जा बुले